फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineer in Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इंडस्ट्रीज में यूज़ होने वाले Visual cut-Off switch यानी कि VCS के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्रीज में Visual cut-Off switch बोलते किसको है, Visual cut off switch basically होता क्या है, क्या काम ये इंडस्ट्री में सर्व करता है, ऐसे कौन से पर्पज़ होते हैं जिनको फुलफिल करने के लिए, जिनको सॉल्व करने के लिए हमें Visual cut-Off switch लगाना पड़ता है। तो इन सभी टॉपिक्स के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। Visual cut-Off switch का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है ये आज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, visual cut off switch basically एक आइसोलेटर है। जैसे हमारे सबस्टेशन में आइसोलेटर लगे रहते हैं, इलेक्ट्रिकल के बहुत सारे पैनल्स में भी आइसोलेटर लगे रहते हैं, सेम वैसे ही isolator visual cut off switch में लगा होता है, क्योंकि ये बेसिकली एक कट ऑफ स्विच है जिसका काम होता है सप्लाई को आइसोलेट करना। तो आइसोलेटर का भी वही काम है, सप्लाई को आइसोलेट करना। तो इसलिए Visual cut-Off switch में बेसिकली एक आइसोलेटर लगाया जाता है जिसके हेल्प से मोटर में जाने वाली सप्लाई को आप ईजिली आइसोलेट कर सकते हैं। यहाँ दोस्तों आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि अगर हमें सप्लाई को आइसोलेट करना है तो इंडस्ट्रीज में तो PTW और LOTOTO फॉलो किया जाता है। मैंने PTW और LOTOTO पर एक वीडियो बनाया है, इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखकर आप ये समझ पाएंगे कि इंडस्ट्रीज में वर्किंग होती किस तरीके से है, Permit to Work होता क्या है, किस तरीके से पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है आपको इंडस्ट्रीज में कोई भी काम करने से पहले, LOTOTO क्या होता है, किस तरीके से लॉकआउट, टैग आउट और ट्राई आउट का प्रोसीजर पूरी तरीके से इंडस्ट्रीज में फॉलो किया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो लोग भी इंडस्ट्रीज में वर्क कर रहे हैं या फ्यूचर में करने वाले हैं उन सभी के लिए। तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा। तो जिन लोगों ने उस वीडियो को देखा है उनके माइंड में सबसे पहला सवाल तो यही आएगा कि अगर आपको मोटर की सप्लाई को आइसोलेट करना है तो इंडस्ट्रीज में तो PTW लिया जाता है, LOTOTO लिया जाता है और उसके बाद हम फीडर से आइसोलेटर को बंद करके सप्लाई को आइसोलेट करते हैं और उसके बाद जो भी आपका काम है वो आप काम आप शुरू कर सकते हैं। तो फिर Visual cut-Off switch में आप अलग से आइसोलेटर क्यों लगा रहे हैं? तो देखिए, इंडस्ट्रीज में बहुत सारे इमरजेंसी वर्क ऐसे आते हैं जहां पर आप PTW और LOTOTO नहीं कर सकते, क्योंकि PTW और LOTOTO कुछ हद तक टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। थोड़ा टाइम आपको इन्वेस्ट करना पड़ता है PTW और LOTOTO के प्रोसीजर को फुलफिल करने के लिए। मान लीजिए किसी ड्राइव में कोई प्रॉब्लम आती है और आपके पास 15 मिनट का ही टाइम है, उस 15 मिनट में अगर आपने उस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया तो आपका प्लांट बंद हो सकता है या कोई जो मेजर ड्राइव है उसका स्टॉपेज आ सकता है। अब इस 15 मिनट के टाइम पीरियड में अगर आप Permit to Work लेंगे, LOTOTO का पूरा प्रोसीजर करेंगे, तो शायद ये पूरा प्रोसीजर करने में ही आपको 15 मिनट लग जाए। तो ऐसे में आप काम शुरू कब करेंगे, उस काम को कंप्लीट कब करेंगे, ये सारे चैलेंजेस को सॉल्व करने के लिए Visual cut-Off switch का कॉन्सेप्ट इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है। देखिए, जो ऐसी क्रिटिकल प्रॉब्लम्स होती है जो 10 मिनट में सॉल्व करना जरूरी है, 15 मिनट में सॉल्व करना जरूरी है, वहां पर आप PTW या LOTOTO का प्रोसीजर इंडस्ट्रीज में फॉलो नहीं करते। वहां पर आप Visual cut-Off switch का यूज करते हैं, VCS से आप आइसोलेटर को बंद करते हैं और अपना काम तुरंत शुरू करते हैं ताकि 15 मिनट की जो टाइमलाइन है उसमें आप अपना काम कंप्लीट कर सकें।
यहाँ दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए कि visual cut off switch basically circuit में लगाया कहाँ जाता है। आपके माइंड में अब सवाल ये आएगा कि बेसिकली इंडस्ट्रीज में एक फीडर होता है, एक पैनल होता है, ये पैनल से सप्लाई सीधी हमारे मोटर में जाती है और मोटर घूमना शुरू हो जाती है। ऐसे में Visual Cut-Off Switch जो VCS है उसको आप लगाते कहाँ हैं? तो देखिए Visual Cut-Off Switch आपका जो फीडर है, आपका जो इलेक्ट्रिकल पैनल है, उसके और मोटर के बीच में इंस्टॉल किया जाता है। जैसे इस डायग्राम में भी आप देख रहे हैं कि आपका जो फीडर है, फीडर से आर वाई बी तीन फेज निकले और वो तीन फेज पहले आपके VCS में गए हैं। VCS से जो तीन फेज निकले हैं, VCS का जो आउटगोइंग है वो अब आपके मोटर में गया है। तो मान लीजिए आपको इस मोटर में कोई काम लेना है और आप LOTOTO या PTW का फॉर्मेट पूरी तरीके से फॉलो नहीं कर सकते क्योंकि जो टाइम लिमिट आपके पास है वो 10 मिनट 15 मिनट ही है। तो ऐसे में आप सीधे मोटर के पास जाएंगे और ये जो Visual Cut-Off Switch है ये बिल्कुल मोटर के पास ही इंस्टॉल किया जाता है ताकि आप अपने लोकेशन से कहीं आपको दूर ना जाना पड़े सप्लाई को आइसोलेट करने के लिए। तो वहां जाएंगे, इस तरीके का बॉक्स आपको लगा हुआ मिलेगा साइड पर। इस पर रेड कलर का आप जो हैंडल देख रहे हैं वो बेसिकली isolator है। इस isolator को जैसे ही आप ऑपरेट करेंगे, इस हैंडल को जैसे ही आप ऑपरेट करेंगे, वैसे ही आपका isolator ऑपरेट हो जाएगा और आपकी जो सप्लाई है ये कट ऑफ हो जाएगी। अब अगर मान लीजिए आपका फीडर ऑन कंडीशन में भी है तो भी आपकी मोटर चालू नहीं हो सकती क्योंकि बीच में आपने जो Visual Cut-Off Switch लगाया है उससे आपने सप्लाई को कट ऑफ कर दिया है। अब मान लीजिए आपका फीडर हेल्दी है, अगर फीडर से मोटर को कमांड भी आती है, ऑन कमांड भी आती है, तो भी मोटर में थ्री फेज सप्लाई जाएगा ही नहीं क्योंकि बीच में isolator ने सप्लाई को आइसोलेट करके रखा है। ये सबसे मेन कॉन्सेप्ट होता है इंडस्ट्रीज में Visual Cut-Off Switch यानी कि VCS लगाने का। पर दोस्तों यहाँ आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए कि इस तरीके से VCS ऑपरेट करके अगर हम लोग मेंटेनेंस का काम ले सकते हैं तो फिर हमें PTW और LOTOTO करने की रिक्वायरमेंट ही क्या है। फिर PTW और LOTOTO आप हटा ही दीजिए सिस्टम से, हर जगह VCS लगा दीजिए। हम साइट पर जाएंगे, isolator को ऑपरेट करेंगे, सप्लाई आइसोलेट हो जाएगी और जो भी काम हमको मोटर में करना है या ड्राइव में करना है वो हम इजीली कर सकते हैं। तो इतना पेपर वर्क और इतने प्रोसीजर फॉलो क्यों करना है? तो देखिए VCS की कुछ लिमिटेशन भी होती है। पहली चीज़ आपको इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से ये पता होनी चाहिए कि Visual Cut-Off Switch यानी कि VCS हम 30 किलोवाट तक की मोटर में ही लगा सकते हैं। तो VCS के बारे में ये चीज़ ध्यान में रखिए कि अप टू 30 किलोवाट की जो मोटर है वहीं आप Visual Cut-Off Switch लगा सकते हैं। 30 किलोवाट के अबव की मोटर में आप VCS प्रैक्टिकली इंडस्ट्रीज में नहीं लगाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप जो काम लेने वाले हैं वो काम 10 मिनट 15 मिनट का ही है तभी आप VCS ऑपरेट करके अपना काम शुरू कर सकते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको 2 घंटे का काम लेना है और आप सोच रहे हैं कि कौन PTW और LOTOTO में पूरा टाइम वेस्ट करेगा, इतना टाइम इन्वेस्ट करेंगे पेपर वर्क करने के लिए। उससे अच्छा साइट पर जो VCS लगा है उसका isolator ऑपरेट करिए, आइसोलेट करिए अपनी सप्लाई को और काम शुरू करिए। तो ये आप नहीं कर सकते, ये आपके जो रूल्स हैं उनका वायलेशन कहलाएगा। तो अगर 10 मिनट 15 मिनट बहुत हो गया तो 20 मिनट, इतने टाइम पीरियड का ही अगर आपकी जॉब है, अगर आप इतने टाइम पीरियड का ही काम लेने वाले हैं तो ही आप VCS ऑपरेट करके कर सकते हैं। इससे ज़्यादा टाइम पीरियड का अगर आपको काम लेना है तो आपको PTW और LOTOTO के स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स को फॉलो करना पड़ेगा। तो दोस्तों Visual cut off switch का कॉन्सेप्ट क्या होता है ये अगर आपको समझ में आया हो और अगर आप इससे एक स्टेप और आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर आप ये सीखना चाहते हैं कि VCS की फिर ड्राइंग किस तरीके से होती है, इसका कंट्रोल डायग्राम कैसा होता है, पावर डायग्राम कैसा होता है, ये सारी चीज़ें अगर आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आने वाले वीडियोस में हम लोग Visual cut off switch के जो वायरिंग डायग्राम्स है उन टॉपिक्स को भी इन्वॉल्व कर लेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, Visual cut off switch जैसा कॉन्सेप्ट अगर आपने पहली बार सुना हो तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.